हेलो my dear friend, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। मैं आपसे <laughs> यही कहना चाहूँगी कि आप मेरे वीडियोस ध्यान से देखा कीजिए। ये जो मूव आई है ये वही मूव है जो मैंने कल आपको वीडियो में बताई है, कल का वीडियो जो मैंने बताया है। अगर आपने ध्यान से देखा था वो वीडियो तो आज आपने कैप्चर करी होगी। अगर आपने जहमत उठाई मार्केट में उसे बैक टेस्ट करने की तो आपने ये मूव ज़रूर से ज़रूर पकड़ी होगी। टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम में सुबह यहाँ पे ये जो मूव पकड़ी गई है ये बताई गई है, ये मूव किस तरीके से पकड़ी गई थी। ओके, टेलीग्राम को आप ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे मैं एजुकेशनल वीडियो बहुत ज़्यादा डालती रहती हूँ, क्योंकि देखिए टेलीग्राम पे तो मैं मतलब तीन चार वीडियो भी बिना एडिटिंग के डाल सकती हूँ, मगर यूट्यूब पे क्या है कि कंटेंट को एडिटिंग के साथ डालना पड़ता है। थोड़ा मैं पॉज भी लेती हूँ बोलने में, या कहीं पे लो आवाज़ में बोल दिया तो हाई करना पड़ता है, थोड़ा सा एडिटिंग करनी पड़ती है इस तरीके के। रेंडरिंग के बाद वीडियो जाता है यूट्यूब पे, इस वजह से बिल्कुल रॉ डेटा चाहिए तो टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, जिससे आपका लर्निंग पावर बहुत बढ़ेगा। इसमें मैं आपको कैंडल बाय कैंडल ये बात बताने जा रही हूँ कि किस तरीके से ये मूव्स चल रही हैं मार्केट में, कैसे एक एक कैंडल को पकड़ोगे मार्केट में, ठीक है। और देखो ऑप्शन बायर हैं तो ऑप्शन बायर का यही है, देखो ये मूव आई यहाँ से यहाँ तक की, ठीक है, इसे यहाँ तक आनी थी ये मूव को, तो आ गई है यहाँ तक मूव आ गई। तो इस बात को समझो कि ये गिरेगी, क्योंकि इसे ये बॉडी नहीं निकालनी यहाँ से, तो ये गिर गई, ये बॉडी यहाँ पे गिर गई, ये देख पा रहे हो, ठीक है। अब ये रेड आई है, इसमें निकल लो, इसमें बैठना नहीं है ऑप्शन बायर को। ये डोजी बनती है, डोजी ऊपर की तरफ काटती है, ठीक है ऊपर चल लो, नीचे की तरफ काटती है नीचे चल लो, क्योंकि इतनी बड़ी मूवमेंट ने यहाँ पे क्या कर दिया, असल खत्म कर दिए। कल के वीडियो में मैंने बहुत बढ़िया चीज़ बताई थी, आप लोगों ने देखी है नहीं देखी है I don't know. अगर देख के बैक टेस्टिंग करेंगे, देखिए चीज़ें आपको तभी समझ में आएंगी। मैं आपसे सिर्फ ये कह सकती हूँ कि मैं हमेशा ये सोचती रहती हूँ, मैं आपसे फ्रैंकली स्पीकिंग आपको बोल रही हूँ कि मैं क्या कंटेंट दूँ, क्या वो दूँ, आज क्या दूँ, आज के चार्ट में मुझे क्या ऐसी चीज़ दिखाई दे रही है कि जिन लोगों को बेसिक्स नहीं पता है या चीज़ें इतनी अच्छी तरीके से नहीं पता है वो इसे समझ सकें, ठीक है। मैं बहुत बार ये चीज़ें सोचती रहती हूँ। तो ये जैकपॉट की बात है, किस वीडियो में आपको जैकपॉट लग जाए और ऐसी चीज़ मिल जाए कि बहुत ही अच्छा कर पाए आप मार्केट में, इस बात को समझें आप। कल के वीडियो में मैंने क्या बताया था आपको, मैंने ये बताया था कॉल का ट्रेंड बनता है अगर मार्केट में, उसमें फिर क्या होता है, जैसे ये कॉल का ट्रेंड बनता है, ऐसे बनता है ना कॉल का ट्रेंड। क्या बताया था मैंने, सपोर्ट पे मार्केट में यहाँ पे आपको कोई डोजी दिखाई देती है, उस पे ऊपर की तरफ कटे ऊपर हो गया आएगा, नीचे की तरफ कटे नीचे हो जाएगा। ये जो सपोर्ट है यहाँ से ये मार्केट नीचे तो नहीं गया ना, ये चीज़ बताई थी मैंने आपको, ठीक है, और एग्जाम्पल के साथ बताई थी। तो सबसे पहले तो ये जानो कि ये कॉल का ट्रेंड है। ओके, ये देखो कॉल का ट्रेंड क्यों है ये बताती हूँ आपको।
ये देखिए ये टॉप ऑफ द चार्ट चल रहा है, बिल्कुल टॉप ऑफ द चार्ट चल रहा है। इसमें कहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट ली है, पुराने दिन के ये प्रीवियस डे के ये सपोर्ट ली है और ये सपोर्ट ली है जो रेड लाइन लग रही है। यहाँ से सपोर्ट लेके मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने यहाँ पे टाइम पास किया। ये दिख रही है आपको चीज़ जो मैंने कई बार बता रखा है। अगर आपने ये चीज़ भी ध्यान से देखी है तो मैं बस यही कह सकती हूँ, आप वीडियो को ध्यान से देखिए, आपको टारगेट्स भी पता चलेंगे और आपको ये भी पता चलेगा कि मुझे ट्रेड कैसे लेनी है with minimum SL, with minimum SL. तो मैं वही चीज़ें बताती हूँ मार्केट में जो रियलिटी में काम करती हैं। सपोर्ट दिख गई ना, सपोर्ट लिए मार्केट ने, ये चीज़ दिख गई, टाइम पास कर रहा है, गिरना है तो गिर जा भाई, क्यों नहीं गिर रहा, सपोर्ट लेके बैठा है, डोजी और बना रहा है आपके लिए। मिनिमम छोटी सी डोजी पे खेलिए आप, छोटी सी डोजी पे। देखिए मैं आपको एक बात बताती हूँ, ये ऑप्शंस ऐसी चीज़ है, आपने देखा होगा पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव का इसमें फेरबदल रहता है। इतनी वैसी चीज़ है ये ऑप्शंस, लोग पॉइंट फाइव उसका जो है ऊपर नीचे का जो मार्केट में इंडेक्स जो है ऊपर नीचे होता है, प्राइसिंग ऊपर नीचे होती है, उस पे खेलते हैं, ये ऑप्शंस है। इस बात की वैल्यू को अगर आप समझ गए ना, तो ये एक कैंडल ये जो आई, ठीक है, इस पे ही आप इतना बना लेंगे। अगर आप इस बात को भी डिटरमिन कर लें कि हाँ ये एक कैंडल आनी थी मार्केट में, ये एक कैंडल आनी थी मार्केट में, और इस पे तो आप डबल कर लेंगे। इस बात को समझें आप थोड़ा सा। तो ये बहुत बड़ी चीज़ें होती हैं, पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव पे लोग खेलते हैं, ये होते हैं ऑप्शंस। ये चीज़ मैंने आपको कितनी बार बता दी है। डायरेक्ट गिर रहा है मार्केट, डायरेक्ट मार्केट गिर रहा है, बेस में मार्केट टाइम पास कर रहा है, चाहे ये एक डोजी बनाए, चाहे ये इस तरीके से ऐसे करके बनाए, चाहे ये इस तरीके से करके बनाए, कुछ भी बनाए, मतलब कोई भी पैटर्न सा बना दे, कुछ भी कर दे, मगर ये कर तो ये रहा है ना कि एक सपोर्ट लेके बैठा है, ठीक है। और मार्केट में देखिए हर दिन नया है, हर दिन नया है मार्केट में, यही इसकी आयरनी है। आपको हर दिन दिमाग के घोड़े दौड़ाने पड़ेंगे। अगर आपका इस तरह का है कि मुझे नया क्या हो रहा है समझ नहीं आ रहा है, तो ऑप्शंस आपके लिए नहीं है, इस बात को आप समझें। इसमें कहाँ एसल है, अगर यहाँ के बाद मार्केट ऊपर की उड़ान लेने को तैयार है तो कहाँ एसल है? जब ये अभी तो बेचारा सपोर्ट लेके बैठा है तो यहीं तो एसल होंगे ना, यहीं पे होंगे। और दूसरे इंडेक्स को और देखते रहिए, आपके मजे आ जाएंगे, क्योंकि वो आपको क्या देगा, वो आपको देगा बेनिफिट। कल के उसमें मैंने ये भी बताया था, कैंडल ब्लेंडिंग का वीडियो देखिए, डोजी का वीडियो देखिए और डिसीजन कैंडल का देखिए। अगर आप ये तीन चीज़ें भी मार्केट में जान गए ना, आपको कोई नहीं हरा सकता, सिंपली स्पीकिंग। ये एक लाल कैंडल आ गई, ये, ये लाल कैंडल आ गई, आप इन पे निकलेंगे नहीं। आपको पता होंगे टारगेट कहाँ के मिलेंगे, टारगेट मिलेंगे जी यहाँ के, और जहाँ तक लाल हरी जा रही है वहाँ तक चलते रहो, ठीक है। यहाँ जरा सी सी लाल आनी शुरू होगी, वहीं निकल लोगे आप।
तो ये वाली बात है, आपको पता चलेगा कि भाई टारगेट कहाँ तक के मिलेंगे। ये मैंने आपको अभी एक चीज़, अभी एक ट्रेड बता दी है, अभी इस उसमें ही ट्रेड बता दी है कि बेस में डोजी बना रहा है, यहाँ एसएल है, बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेके बैठा है, प्रीवियस डे से कॉल का ट्रेंड चल रहा है, प्रीवियस मार्केट में कॉल का ट्रेंड चल रहा है। कैसे पहचानोगे? बार बार मार्केट बेस उठा रहा है, कभी इसने ऐसे करके बेस नहीं काटा है, तो ट्रेंड जो है कंफर्म होता है नहीं होता है। मैंने कल के वीडियो में आपको जो बताया था अभी मैंने बता दिया था, मैं इसे चार्ट पे बता रही हूँ आपको। और जो शोर शोर जानते हैं उनके लिए तो सोने पे सुहागा है, उनके लिए मैं स्पेशल वीडियो अभी थोड़ी देर में इसके बाद बना दूंगी। क्या है यहाँ पे, क्या हो रहा है? ये सपोर्ट है मार्केट में, आपको दिखाई दे रहा है, ये जो रेड लाइन दिख रही है सपोर्ट है मार्केट में। इसमें आपको ये जो है हरी डोजी दिखाई दी, ठीक है, हरी डोजी दिखाई दी आपको, अच्छी डोजी है ना, सपोर्ट पे डोजी दिख गई आपको। अब आपने सोचा चलो जी इस पे ट्रेड ले लो। आप ये देखेंगे प्राइस कितना ही उथल पुथल करता रहे मगर इस डोजी को नहीं काटेगा। अगर इसे कॉल में जाना है तो इसे नहीं करेगा ये उथल पुथल। आप कहेंगे जी ये कट गई, ठीक है, आप कहेंगे जी ये कट गई। तो आप इसके बाद देखिए, एक एक कैंडल को पढ़ना सीखिए, एक एक कैंडल को पढ़िए कि प्राइस क्या कर रहा है। जिस दिन आप एक एक कैंडल को पढ़ने लगेंगे ना, आपको चीज़ें खुद ब खुद समझ में आने लगेंगी। अब आप ये बताइए, मैंने अभी आपके सामने बैठे बैठे कहा ये ऑल टाइम हाई चल रहा है, आप समझते हैं, ये यहाँ पे इसने असल ख़त्म कर दिए, ये भी समझ रहे हैं आप। कहाँ सपोर्ट है इसमें, यहाँ पे सपोर्ट दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है। ये डोजी बनी, इसे डोजी को इसने यहाँ काटा। कम से कम आप समझ जाइए आपको यहाँ से यहाँ तक के टारगेट मिलेंगे। जिन लोगों को ये लगता है ना अरे दस पॉइंट पकड़े, अरे पच्चीस पॉइंट पकड़े, अरे इक्कीस पॉइंट पकड़े, आपको ये पता नहीं है कि banknifty nifty में लोग कितने कितने पॉइंट्स के लिए ट्रेडिंग करते हैं। इस बात को जिस दिन आप समझ जाएंगे आप ये बोलना बंद कर देंगे, ठीक है। आप अपने अंदर किसी एक सेटअप के लिए कॉन्फिडेंस लाइए, उस पर आप लॉट बढ़ाइए, लॉट बढ़ाइए। ये नहीं है कि आप ये सोचें एक साल में ही, डेढ़ साल में ही ये सोचें। मैं साल की बात कर रही हूँ, इस बात को ध्यान से सुनिए। एक साल में ही, डेढ़ साल में ही जो है मैं एक लॉट से जो है एक हज़ार लॉट पे आ जाऊंगा, ऐसा कतई नहीं होता, बिल्कुल नहीं होता। ओके, ऑप्शंस है ये, आपको टाइम देना पड़ेगा, लर्निंग में खूब टाइम देना पड़ेगा। जब आपका एक या दो सेटअप इस तरीके का बनेगा मार्केट में, और मार्केट में खुले दिमाग से बैठिए, बिल्कुल फ्रैंक बातें बता रही हूँ मैं आपको, जो चीज़ें चलती हैं। ओके, जब आप बैठेंगे चीज़ें समझेंगे तब आप कर पाएंगे। और एक बात और मैं आपको साइकोलॉजी पॉइंट लोग बहुत पूछते हैं मेरे से, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ, जब आपको पहली ट्रेड में प्रॉफिट होगा, ठीक है, जैसे ये ट्रेड यहाँ से यहाँ तक की आज जो है ये जो है इस तरह की ये ट्रेड अगर आपने पकड़ी, मान लीजिए एक ट्रेड में अगर आपको पहली ट्रेड में प्रॉफिट होगा तो आप देखेंगे आप दूसरी तीसरी जो ट्रेड पकड़ेंगे उसमें भी आपको प्रॉफिट होगा, क्योंकि मार्केट का स्टार्टिंग का बेस आपको समझ आ, आया, तभी आपने ट्रेड सही पकड़ी, ठीक है। तो आप जिस दिन प्रॉफिट करें पहली ट्रेड में, उस दिन आप थोड़ा सा रिस्क लें, उस दिन आप रिस्क लें जब आप लर्निंग पीरियड में हैं, जब आप कमाने के पीरियड में नहीं हैं, जब आप लर्निंग पीरियड में हैं, आप तब जो है प्रॉफिट, उस प्रॉफिट से लर्निंग करें, उस पैसे को मार्केट में ही निवेशित कर दें लर्निंग के लिए कि भाई मैंने, तूने मुझे पैसा दिया, अब मैं तुझे सीखने के लिए ही तुझे पैसा वापस करूंगा। ठीक है, आप इस बात से घबराएं ना, तभी आप कर पाएंगे, तभी आप सीख पाएंगे। इसलिए पहली ट्रेड ज़रा कॉन्शियसली लें, अगर कोई स्ट्रैटेजी है उस पे लें, ढंग से सीख के लें। मैं बस ये कहना चाह रही हूँ। ये मैंने आपको एक साइकोलॉजी पॉइंट बताया है किस तरीके से आप मार्केट में करें। अब देखिए यहाँ पे मैंने आपसे अभी कहा कि सपोर्ट है, और वीडियोस को ध्यान से देखिए क्योंकि मुझे ऐसे मैसेजेस आते हैं, मैडम मुझे ये नहीं आ रहा, मैडम मुझे वो नहीं आ रहा। मैं आपको एक एक वीडियो में तीन तीन चार चार सेटअप बता देती हूँ, पता नहीं तब भी क्यों नहीं आप लोग बैक टेस्टिंग करते किसी चीज़ की। ये सपोर्ट पे मार्केट ने बना दीजिए डोजी, ठीक है। कैंडल ब्लेंडिंग पढ़ लीजिए, उसके बाद जो ये आगे आएगा वो कैंडल ब्लेंडिंग है। यहाँ पे ये रेड लाइन मैं सपोर्ट के लिए बना रखी है, आप इस बात को समझ जाएं, ये सपोर्ट है, ठीक है। अब क्या हो रहा है इसमें, अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, ये कैंडल बनी, ठीक है, ये जो लाल कैंडल आई इसने भी जो है इसका ये नहीं काटा, नहीं काटा ना बेस, ठीक है। अब ये क्या है, हैमर है। हैमर कहाँ बनी, सपोर्ट पे बनी, हैमर बनी ना हैमर सपोर्ट पे। तो क्या बनता है इससे, क्या समझ में आता है इससे? ये समझ में आता है कि भैया कॉल का ट्रेंड चल रहा है तो कॉन्शियस हो जाऊं, मगर अगर इसका लो काटा इसने तो ये कम से कम यहाँ तक का सपोर्ट तो लेगा, कम से कम, क्योंकि ये क्या होता है, जो पहला कैंडल होता है, टेलीग्राम पे मैंने वीडियो डाला है उसे देख लीजिएगा, उसमें भी मैंने यही बोला है, ठीक है। ये, ये जो है क्या होता है, ये पहला जो कैंडल होता है ये अच्छा सपोर्ट होता है मार्केट में, ये यहीं से सपोर्ट लेके बैठा है, मगर आपको ये पता चलेगा। और जब ये ऐसे गिरने लगेगी ना, और इसमें nifty भी आप सहायता लेंगे, nifty की भी सहायता लेंगे, तो आपको ये यहीं पे पता चल जाएगा। ये इसे इतना कटवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, ये बात समझे। या फिर आप ट्रेड मत लीजिए, सीधी सी बात है, ठीक है, या फिर आप मत लीजिए, आपको पता चल जाएगा ये यहाँ पे हो रहा है। और आपको इस कैंडल ने ये बता रखा है कि मैं कॉल में तभी जाऊंगा जब तुम मेरा ये टॉप काटोगे, ठीक है, मैं तभी जाऊंगा कॉल में। तो ये जो कैंडल ब्लेंडिंग हो गई, इसने क्या बताया, इसने ये बताया कि मार्केट ने इसका लो नहीं काटा, मार्केट सपोर्ट पे जो है डोजी बना के बैठा है। पंद्रह मिनट का चार्ट देख लीजिए, ये दोनों कैंसिल आउट मिलेंगे, यहाँ पे विक दिखाई देगी, ओके। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारी लग गई है जी शोर शॉट, जिसने बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस दिया कि यहाँ पे ट्रेड जो है कॉल में जानी चाहिए। जब ये ग्रीन कैंडल आई पता चल चुका था कि मार्केट कॉल में ही जाएगा, ओके, क्योंकि वो एक पॉइंट का एसएल देती है, ऑप्शंस में एक पॉइंट का कोई एसएल देता हो तो मुझे बताइएगा कि ये देते हैं, ओके। उसके बाद देखिए सपोर्ट पे जी इसने फिर से डोजी बनाई, फिर से डोजी बनाई सपोर्ट पे, इससे ज़्यादा और क्या चाहिए। और देख लीजिए आप, आप उसके साथ बाद जो है चीज़ आपके बिल्कुल सामने है कि सपोर्ट के बाद जो है, और ये जो कैंडल गई है, जो मैंने आपसे शायद आपने अगर मेरे वीडियोस पिछले पुराने से देखे हो, मैंने बहुत बार ये बात बताई है, कि श्योर शॉट की जो कैंडल जाती है ना, उस मतलब स्ट्रैटेजी की तो वैल्यू है ही, बात यह है कि उसकी जो कैंडल जाती है वो इतनी स्पीडी कैंडल जाती है कि ऑप्शन बायर की बल्ले बल्ले होती है उसमें। ये है बात। एक बात होती है कि देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक प्राइस एक्शन गया, मान लीजिए आपने, आपको लगा कि ये जो रिजेक्शन कैंडल है इसका टॉप नहीं निकालेगा मार्केट, और मुझे जो है यहाँ से ये जो, ये जो चीज़ है मैं यहाँ से कॉल लगा देता हूँ, मुझे हरी कैंडल दिखाई दे रही है, आपने मान लीजिए ये सोचा। मगर एक बात होती है कि यहाँ से यहाँ तक प्राइस जाने में आपको कितना रुलाया प्राइस ने और आपको क्या प्रॉफिट दे के गया, खुद बताइए। अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो आप समझ सकते हैं मेरी बातें। मगर एक बात होती है कि आपने यहाँ से वो लगाया, ठीक है, और अगर यहाँ पे भी आएगा, यहाँ पे भी आएगा ना मार्केट, तो ही आप निकल जाइए। मैं ये नहीं कहती कि आपको यहाँ तक का, मतलब इस डोजी के लो तक का वो करना है, ना ना ना, ये नहीं करना है, ये यहीं से कटेगा ना। और ये जो कैंडल आएगी ना, बस आपका दिल खुश कर देगी, ऐसी कैंडल आती है शॉर्ट शॉर्ट की। और इसमें आप इस प्राइस एक्शन को, जो मैंने ये प्राइस एक्शन बताया था, देखिए इसमें फिर मैं वही कॉन्सेप्ट लगा रही हूँ, इसीलिए मैं कहती हूँ वीडियोस को ध्यान से देखिए। देखिए आपको चीज़ें तभी समझ में आएंगी जब आपके सामने मैक्सिमम एग्जाम्पल्स आएंगे चीज़ों के। इसलिए जो लोग वीडियो दो तीन मिनट में या पाँच मिनट में छोड़ के चले जाते हैं उन्हें कभी कोई बात समझ नहीं आएगी। वो ये ना मुझसे प्रश्न करें कि मुझे ये क्यों नहीं समझ में आ रहा, आपको नहीं समझ में आएगा अगर आप एग्जाम्पल ज़्यादा देखने के उसमें नहीं रहते हैं। देखिए इसमें भी मैंने यही बताया था, ये यहाँ पे एक प्राइस एक्शन है, ठीक है, यहाँ पे इसने लो बेस में जो है वो किया, डोजी बनाई या टाइम पास किया, उसके बाद आपको यहाँ तक के टारगेट मिलेंगे। सबसे बड़ी बात देखिए कॉल का ट्रेंड है, ट्रेंड जो है वो बॉस है। सबसे पहले ट्रेंड देखना चाहिए मार्केट में, ट्रेंड किस चीज़ का है। उसके बाद देखिए मार्केट में क्या है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मार्केट गिर रहा है, ये क्या है, ये एक डोजी तो है, और क्या है, जितना जितना सेलर आया उतना जी बाहर चढ़ गया, ठीक है। तो ये डोजी तो है अपने आप में, यानी इसने क्या कर रखा है, बेस में डोजी बना रखी है। और शोर शॉट वाले जानते होंगे कि जब शोर शॉट इस तरीके से निकलती है तो जो ऊपर डिफाइंड स्विंग होती है वहां तक के टारगेट देती है। तो आप देख सकते हैं वहां तक के टारगेट इसने दिए हैं, ठीक है। तो चीज़ यहाँ आपको बताई वही चीज़ ये बता रही हूँ, यही सेटअप यहाँ यूज़ हो रहा है, यही सेटअप यहाँ यूज़ हो रहा है। तो ये जो चीज़ थी ना, मैं आपसे ये कहना चाह रही हूँ, ये जो चीज़ थी एक एक कैंडल इस तरीके से आ रही है, तो कैंडल आती है एक एक तरी इस तरीके से। ये कैंडल कितनी ऊपर है, ठीक है, मगर इस कैंडल ने इतने ऊपर होते हुए भी कॉन्सेप्ट के कारण सबसे पहले मार्केट में आके कॉन्सेप्ट को देखिए। मैंने ये चीज़ बहुत बार बताई है, मैं जब मार्केट में आती हूँ सबसे पहले कॉन्सेप्ट देखती हूँ, उसके बाद ये देखती हूँ कि लेवल्स क्या हैं, कोई लेवल मुझे मिल रहा है, जैसे कि मुझे ये दिखाई दिया, ये वाला लेवल दिखाई दिया, या जो मैंने यहाँ पे अभी आपको बताया।
कि मार्केट में ये वाला, मार्केट में ये आज इस लेवल पे सपोर्ट लेके बैठा है, ठीक है। मार्केट में फिर लेवल्स को देखिए, उसके बाद देखिए आपकी कोई शो, कोई स्ट्रैटेजी है, कुछ है, वो आपको सपोर्ट करती है क्या, जैसे कि मैंने आपको शो शॉट बताई, ठीक है। उसके बाद ये देखिए कि कैंडल्स वगैरह, कौन सी कैंडल उस लेवल पे मदद कर रही है। तो मैं आपसे ये कह रही हूँ कैंडल ये इतनी ऊपर बैठी है, पर इतनी ऊपर बैठी हुई कैंडल ने ही हमें ये बता दिया कि ये मार्केट कॉल में जाएगा। फिर श्योर शॉट ने बताया, फिर इसके डोजी बनने ने बताया, फिर इस कैंडल ने बताया, फिर इसने बताया। तो इस तरीके से चार पांच चीज़ें जब मिलती हैं तो मार्केट में ट्रेडिंग होती है। इसलिए चीज़ों को ध्यान से समझे, वीडियोस को ध्यान से देखें। और अगर मान लीजिए आप किसी वीडियो को से कोई बात समझ रहे हैं, ठीक है, अगर आप किसी वीडियो से कोई बात समझ रहे हैं और आपको लग रहा है कि हाँ ये चीज़ पिछले उसमें भी बताई है, तो आप उसको जाके रिकॉल कीजिए एक बार, जिससे कि अगर आपको कोई चीज़ पकड़ में आ रही है, दिमाग में कोई चीज़ बैठ रही है, तो पुराने वीडियो में जाके उसको देखिए और उसको समझिए कि हाँ ये चीज़ इस तरह बताई गई थी, ऐसे हुआ, ठीक है। इस, इस बात को समझे, क्योंकि देखिए मैं, मैंने जैसे ये कल को ये कॉन्सेप्ट बताया आपको सपोर्ट पे डोजी वाला, ऐसा नहीं है मैंने सपोर्ट पे डोजी नहीं बताया, कई बार मैंने सपोर्ट पे डोजी बताया, मगर कल का जो चार्ट था वो कॉल के ट्रेंड वाला था। तो आप चीज़ों को बैक जाके देखिए, उन चीज़ों को रिकॉल कीजिए, जिससे कि आपका वो कॉन्सेप्ट जो है और ज़्यादा स्ट्रांग हो सके। तो आई होप आपको चीज़ समझ में आई होगी। अगर चीज़ समझ में आई हो, वीडियो अच्छा लगा हो, मेरी मेहनत अच्छी लगती हो, और अगर ये लग, समझ में लगता हो कि हाँ ये कुछ रियल चीज़ें बताती हैं या ये ऐसी चीज़ें बताती हैं जो रियलिटी में काम करती हैं, इधर उधर का वो नहीं बताती हैं, या फिर और टेलीग्राम पे आके वीडियो देख सकते हैं जो मार्केट आवर्स या मार्केट के बाद मैं पोस्ट करती रहती हूँ, जिससे कि लर्निंग आपकी अच्छी रहे, क्योंकि वो बिना एडिटिंग का डेटा होता है, उसमें मैं बिना माइक के भी कई बार रिकॉर्ड कर देती हूँ। अगर वो सीखना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे आके ज्वाइन कर सकते हैं। 6200 के करीब सब्सक्राइबर्स हैं। काउंट इसलिए बता रही हूँ कि किसी गलत चैनल से मत जुड़ना, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसी को टच करके, उसी को क्लिक करके आना टेलीग्राम पे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, कमेंट करो, और चैनल पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब करो। और मार्केट में प्लीज़ किसी कॉन्सेप्ट को अगर समझ रहे हो तो उस पर बैक टेस्टिंग कीजिए। मेहनत जब तक नहीं करेंगे आप कुछ नहीं कर सकते, मेहनत करनी पड़ेगी। तो मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।